हेलो दोस्तों, मैं अशोक आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Transport Adda पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज के इस वीडियो में ही मैं आपको बताने वाला हूं नई Datsun Redi Go के बारे में। हाँ जी दोस्तों, Datsun Redi Go B S six में लॉन्च होने जा रही है। तो इसके क्या features है, क्या स्पेसिफिकेशन है, साथ ही साथ दोस्तों क्या कुछ नया इस गाड़ी में देखने को मिलेगा और किस गाड़ी से इसकी कड़ी टक्कर रहेगी, पूरा रिव्यू इस गाड़ी के बारे में मैं आपको देने वाला हूं। तो आशा करता हूं दोस्तों कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। तो दोस्तों डैटसन ने फेसलिफ्ट फेसलिफ्टेड वर्जन का टीजर जारी किया है, जिसे लॉकडाउन ख़त्म होने के तुरंत बाद लॉन्च किए जाने की उम्मीद है दोस्तों। और टीजर तस्वीरों से यह पता चलता है कि डैटसन में कई बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। ख़ासतौर पर दोस्तों कार के लुक को जो है नयापन दिया गया है। भारत में नई Datsun Redi Go का जो एंट्री लेवल हैचबैक है, कई कार है जैसे मारुति ऑल्टो और रेनो क्विड से इसका तगड़ा मुकाबला आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले लुक की। हाँ जी दोस्तों, Datsun Redi Go के फेसलिफ्ट मॉडल की टीज़र को अगर देखा जाए तो नई रेडी गो का जो लुक है काफ़ी बोल्ड और स्पोर्टी आपको देखने को मिलेगा। कार का नया लुक आपको जो है फ्रंट का एकदम नया होगा दोस्तों, जिसमें आपको ज़्यादा large front grille octagon design में आपको मिल रहा है। साथ में ग्रिल के दोनों तरफ आपको एल शेप में लंबी एलईडी डीआरएल दी गई है। नई कार में आपको दोस्तों फ्रंट बम्पर और हेडलैम्प क्लस्टर भी बना दिया गया है। हेडलैम्प्स नई और शार्प लुक में नज़र आएगी दोस्तों। टेल लैम्प की अगर बात की जाए तो टेल लैम्प में भी बदलाव किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे रियर में इंटीग्रेटेड स्पॉइलर दिया गया है दोस्तों। और साइड प्रोफाइल की अगर बात की जाए तो साइड में आपको फ्रेंडर्स पर डैटसन की बैजिंग दी गई है। तो दोस्तों इसके features की अगर बात की जाए तो Datsun Redi Go facelift में इंटीरियर की जानकारी का खुलासा अभी तक कंपनी ने नहीं किया है, लेकिन संभावना है दोस्तों कि कार के टॉप मॉडल में रेनो क्विड जैसा टच स्क्रीन सिस्टम दिया जा सकता है। साथ ही आपको डैशबोर्ड लेआउट भी नया मिलेगा, नए व्हील्स मिलेंगे, लेकिन यह एलॉय व्हील्स नहीं होंगे दोस्तों। माना जा रहा है दोस्तों कि इंजन और features मौजूदा Datsun Redi Go के जैसे ही आपको मिलेंगे, जैसा कि आपको पुराना पुरानी आपको रेडी गो में मिलते हैं। ऐसी भी संभावना है दोस्तों कि कार में कुछ नए फीचर भी दिए जा सकते हैं। दोस्तों इस कार की पावर और इंजन के बारे में बात करते हैं। नई Datsun Redi Go facelift में आपको इंजन और ट्रांसमिशन पहले के मॉडल जैसा ही मिलेगा। हालांकि अब ये नई बी एस सिक्स ईंधन उत्सर्जन मानकों के साथ आएगी दोस्तों। फ़िलहाल यह कार 800 सीसी पेट्रोल और 1.0 लीटर पेट्रोल इंजन दो ऑप्शन में आती है।
दोनों इंजन के साथ दोस्तों आपको five speed manual gear box मिलता है और 1.0 लीटर इंजन के साथ AMT gear box का ऑप्शन आपके लिए उपलब्ध है यहाँ पे। हालांकि ऐसी उम्मीद है दोस्तों कि नई Datsun Redi Go facelift में मैनुअल शिफ्टिंग वाला AMT transmission मिल सकता है। तो दोस्तों इस गाड़ी के कीमत और मुकाबले की बात करते हैं। मौजूदा रेडी गो की दिल्ली में एक्स शोरूम कीमत की अगर बात की जाए दोस्तों तो दो लाख उन्यासी हज़ार रुपये से शुरू है, जो कि चार लाख सैंतीस हज़ार रुपये तक है। तो नए मॉडल की कीमत भी दोस्तों इससे थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है। तो दोस्तों मार्केट में Datsun Redi Go के फ्रंट में जो कारें रहेगी दोस्तों, टक्कर में जो कारें रहेगी वो है मारुति सुजुकी की एस्प्रेसो, मारुति ऑल्टो और साथ ही साथ दोस्तों हैचबैक कारें जो है रिनॉल्ट क्विड से इसका कड़ा मुकाबला होगा। तो दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि Datsun Redi Go आपको कैसी लगी। साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, ताकि आगे भी और ऐसी वीडियो आपको देखने को मिले। Thank you for watching my video.